हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी lassi, punjabi style lassi share कर रही हूँ मैं आज। ये दही ली हूँ मैं, एक लीटर दूध का दही घर में जमाई हूँ और वही दही से बना रही हूँ लस्सी। और ये ली हूँ मैं दस टेबल स्पून शक्कर। आप शक्कर की क्वांटिटी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और ये ड्राई फ्रूट ली हूँ मैं, सिर्फ बादाम ली हूँ और पिस्ता, और ये थोड़ा सा केसर ली हूँ, और ये पाँच ली हूँ मैं हरी इलायची, छोटी इलायची ली हूँ मैं पाँच। इसे हम फ्रेश कूट कर डालेंगे, हम इसमें कूटा हुआ पाउडर नहीं यूज़ करेंगे। पहले मैं इलायची छील कर इसे कूट लेती हूँ। अगर आप लस्सी कभी भी बनाओ, ताज़े दही की बनाइए, सुबह में दही जमाइए और रात में लस्सी बनाकर पीजिए। तो सुबह में ट्राई करिए, रात में जमे हुए दही की सुबह में लस्सी बना सकते हैं, दोपहर में बना सकते हैं। सिर्फ इसे अगर गर्मी के सीज़न है तो इसे सिर्फ एक दिन के लिए ही बाहर रखिए, बारह घंटे के लिए बाहर छोड़ दीजिए और फिर इसे फ्रिज में रख दीजिए। अगर ज़्यादा खट्टा होगा तो लस्सी अच्छी नहीं लगेगी। और ये मैं इसे कूट लेती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और देखिए मैं इसे ऐसा कूट कर ली हूँ। मैं डाल दूँगी इसे पहले जार में। सबसे पहले हम डाले हैं इलायची। आप इलायची डालो चाहे दही डाल दो, डालना तो हमें उसी में है। दस टेबलस्पून शक्कर ऐड करी हूँ मैं इसमें। अगर आपको दस टेबलस्पून डालनी है तो दस डालिए, फुल भरकर मत लीजिए। और इसमें डालेंगे हम ये दही, एक लीटर दूध का दही बनाई हूँ मैं। इसे छः गिलास लस्सी परफेक्ट बनेगी, एकदम गाढ़ी सी लस्सी बनाएंगे हम, बिना पानी की लस्सी। अब इसे मैं घुमा लेती हूँ। आइस क्यूब्स हम बाद में ऐड करेंगे, थोड़ा सा दही ज़्यादा है मेरे जार में। अगर अभी मैं इसमें आइस क्यूब्स डालूँगी तो ओवरलोड हो जाएगा और हमारा दही बाहर निकल जाएगा जार से भी। इसे हम पाँच से छः मिनट कंटिन्यू पीसेंगे ताकि हमारी शक्कर भी अच्छे से पीस सके और हमारा इसमें जो डाले हैं इलायची पाउडर और दही का एकदम से अच्छे से एकदम परफेक्ट लस्सी बन जाए।
और इसे मैं कंटिन्यू सात से आठ मिनट घुमा रही हूँ। थोड़ी शक्कर मेरी जाड़ी वाली है, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही पीस रही हूँ इसे। सिर्फ छः से सात मिनट में हमारी गाढ़ी सी लस्सी तैयार हो जाएगी, punjabi style lassi तैयार हो जाएगी। मैं इसे एक से दो मिनट थोड़ा सा ज़्यादा घुमा रही हूँ। अगर आपकी शक्कर भी जाड़ी वाली हो तो आप भी इसे सात से आठ मिनट घुमा लीजिए। और ये हमारी रेडी हो गई है। अब मैं बंद कर दूँगी, इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी आइस क्यूब्स और फिर इसे एक मिनट घुमाऊँगी। देखिए वैसे ही जार मेरा फुल है, मैं ज़्यादा नहीं इसमें आइस क्यूब डालूँगी। हम जब सर्व करेंगे तब इसमें ऐड कर देंगे आइस क्यूब्स। आइस क्यूब डालकर मैं एक मिनट घुमाऊँगी, ज़्यादा नहीं घुमाऊँगी इसे फिर मैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करने से मेरी रेसिपी अपलोड होते ही आपके पास पहुंच जाएगी। और ये दो ग्लास ली हूँ मैं, छोटे साइज़ के ग्लास है। हमारे जार में थोड़ा सा ज़्यादा ही है लस्सी, तो इसलिए मेरे हाथ से थोड़ी सी गिर भी गई है। इसमें हम डालेंगे थोड़े से केसर के धागे। मैं केसर वाली लस्सी भी अपलोड करूँगी। अब मेरे पास ज़्यादा है ही नहीं, तो मैं सिर्फ इसे गार्निशिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ केसर, ताकि अच्छा दिखे हमारी लस्सी। अब इसमें डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालिए, अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। ये ऐसे भी लस्सी बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन मुझे इसमें ड्राई फ्रूट ज़्यादा ही अच्छे लगते हैं। अगर आप डालो तो और अच्छी लगेगी आपको भी लस्सी। मैंने ड्राई फ्रूट उतने ही डाली हूँ, एक गिलास के जितने। हमारी लस्सी भी अच्छी दिख रही है और हमारे लस्सी में परफेक्ट हो भी जाएंगे। और लस्सी पीते समय ड्राई फ्रूट से टेस्ट भी अच्छा लगेगा। ये हमारी ठंडी ठंडी गाढ़ी सी punjabi style lassi रेडी हो गई है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और इसका टेस्ट देखिए। आप इसमें इलायची पाउडर थोड़ा कम ही डालें, ज़्यादा मत यूज़ करिए। मैं यहाँ पर पाँच इलायची डाली हूँ एक लीटर दूध की दही के लिए। और आप भी बनाइए, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगा ये punjabi style lassi. इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.